हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आ गए हैं जी लाइव आपकी ड्रीम क्लास लेके। राम राम जी, हाय दीपशिखा जी, उदराम जी, विमल जी, नवीन जी, अंतिम अनीता जी। फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। Daksh hello, Dasharath ji good evening.
आ गए आप लोग दोनों।
Good evening जी। फटाफट से कर दीजिए लाइक क्लास को और शेयर कर दीजिए जितना भी करना है। क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज जो कल आपको बोला था ना प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन आएँगे, तो पता है आपको आज बहुत ज़्यादा कम आने वाले हैं। क्यों? क्योंकि प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन करना हर किसी के बस की बात नहीं होता। क्योंकि प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन वही करता है जिसको ये लगता है कि नहीं, जितना परेशान होऊँगा घिसूँगा इतना ही चमकूँगा। तो घिसने के लिए जो रेडी है वो ही आज लाइव रहेंगे, बाकी निकल जाएँगे, देखना क्वेश्चन देखते ही निकल जाएँगे। ओके, तो क्वेश्चन कुछ ऐसे रहेंगे, आपको प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन मिलेगा, मतलब दिमाग को घिसना पड़ेगा, दिमाग के घोड़े जो दौड़ाएगा, सोचेगा, समझेगा कि हाँ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्यों पूछ रहा है, ये प्रायोरिटी कैसे जाएगी, उस हिसाब से आप करोगे तभी पॉसिबल होगा, नहीं तो आपके क्वेश्चन जाने वाले हैं बहुत ज़्यादा गलत। और वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। फटाफट से क्लास को स्टार्ट करते हैं, फिर वेस्ट नहीं करना है फ्रेंड टाइम, क्योंकि आज अपनी क्लास वो है तो अपने वैसे भी बहुत टाइम लग जाना है क्लास के अंदर। जो प्रायोरिटी वाले क्वेश्चन है विथ रैशनल देंगे, रिस जो रैशनल देंगे ना आपको वो भी टाइपिंग के अंदर देंगे, जितना रैशनल देंगे पूरा फुल टाइपिंग के अंदर देंगे, ताकि आपको मेरी लैंग्वेज समझ आए ना आए, ये pdf होगी तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अनिल जी गुड इवनिंग जी, सीता जी, धीरज जी, कालू जी, करुणा जी, सोनू जी, धीरू जी, रेखा जी, विक्रम जी, गायत्री जी, परमिला जी, साही जी, कार्तिक जी, दिलोवर जी, सरोज जी, दक्ष जी। जल्दी से फ्रेंड्स शेयर कर दिया है ना, लाइक करना मैं लाइक कर दिया ना। Mangilal ji hi hello good evening, Saroj ji, Bhagwati ji good evening. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन को। ध्यान रखना क्वेश्चन बड़े हैं, डरना नहीं है किसी को, है ना। विमल शर्मा जी रह गए क्या? चलिए नवीन जी, जितेंद्र जी, विमल जी, रेनू जी, अनीता जी। तो फ्रेंड्स जल्दी से डोपामिन को सिगरेट करवाइए और चलिए पढ़ते हैं आज की क्लास को। बहुत ही इंटरेस्ट के साथ में पढ़ना है क्लास को, हाँ किसी को छोड़ के नहीं जाना है, है ना। किसी को समझ आए नहीं आए छोड़ के नहीं जाना है क्लास को।
एक चीज़ का ध्यान रखना, क्वेश्चन लेंथी है बट बहुत मजा आने वाला है, बहुत ज़्यादा लॉजिकली क्वेश्चन होंगे, मतलब ये जैसे मूवी देखते हैं ना वैसे थ्योरी बनेगी आपके माइंड के अंदर डायरेक्टली। गुड इवनिंग जी किशन जी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। नॉर्सेट के बेस पे क्वेश्चन, बिल्कुल से नॉर्सेट, नॉर्सेट अगर इसके अंदर एक बात और बता देते हैं, ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर जितने भी क्वेश्चन हैं अगर इसमें से आप सिक्सटी परसेंट कवर करते हो तो सिक्सटी परसेंट अगर इसके अंदर मतलब जितने मान के चलो छः दस क्वेश्चन है तो छः क्वेश्चन अगर आप राइट करते हो तो नॉर्सेट के अंदर हंड्रेड वन परसेंट हो जाएगा, पर मेरे को लगता नहीं है आप छः कर पाओगे। अनीता जी, सुविंदर जी, रामविलास जी, अंजन जी, विनोद जी, विष्णु जी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राम राम जी, जितेंद्र जी, पंकज जी, विष्णु जी, अंजय जी, विक्रम जी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, डरना नहीं है किसी को, अच्छे से क्वेश्चन का आंसर देना है। और उससे पहले एक आपके लिए मोटिवेशनल शायरी पढ़ लीजिए, मेरे को शायरी नहीं पढ़ना आता। सुमित्रा जी गुड इवनिंग जी। दूसरों की गलतियों से सीखें, आप कभी इतना लंबा नहीं जी सकते कि सारी गलतियाँ खुद करने का मौका मिले। यानी अपन गलती करें और अपन सीखते जाएँ, गलती करें सीखते जाएँ, इतनी तो अपनी लाइफ ही नहीं है। तो दूसरों को देख के सीखना है, यानी जो लोग बहुत सारे स्ट्रगल करके आगे निकलते हैं, कैसे निकलते हैं, वो उस चीज़ से अपने को समझना है। सुमित्रा जी, विक्रम जी, जितेंद्र जी, सुधा जी, सीमा जी, अजन जी। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, मार्कशीट काफ़ी बड़े रहने वाले हैं क्वेश्चन, ऑप्शन आपको दिखाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है बट कोशिश करेंगे हंड्रेड वन परसेंट है कि पूरे के पूरे आपको शो हो। ओके, a client with urolithiasis is scheduled for extra corporeal shock wave lithotripsy. Okay, जो मेन चीज है उसको मैं अंडरलाइन करूँगा। The nurse ensure that the client understand the procedure and tell the client that, यानी यूरोलिथियासिस यानी स्टोन है उसको, ओके, और स्टोन को कौन सा प्रोसीजर कौन सी चीज़ दे रहा है, extra corporeal shock wave lithotripsy वाली कंडीशन जो है उसके थ्रू है स्टोन को निकाला जा रहा है। तो नर्स है क्या समझाएगी कि इस प्रोसीजर के अंदर क्या होगा। ओके, क्वेश्चन समझ आ गया ना। तो ऑप्शन ए है there is no discomfort at the at all involve with this procedure, there are no side effect of complication associated with this procedure, the stone graduate are passed in the urine with a few days after the procedure. Okay, next question, next option, uh, the procedure involve breaking up the stone by the vibrating needle that insert into the urinary tract. Question है कि भाई लिथोट्रेप्सी वाला जो प्रोसीजर करना है जिसके थ्रू अपने को क्या करना है, extra corporeal shock wave lithotripsy वाला प्रोसीजर करना है, तो क्या समझाएगी नर्स की इस प्रोसीजर के अंदर क्या होगा।
सी को लॉक करो। तो फ्रेंड्स नर्स क्या समझेगी कि अगर ये जो है ना, इस चीज़ को ध्यान रखना, एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल शॉक वेव वाला जो ऑप्शन है ना, इसको ध्यान रखना लिथोट्रिप्सी के अंदर ये क्या मतलब क्या प्रोसीजर है, ये क्या इंडिकेट करेगा, कैसे होगा, ये ऑप्शन जिसका थ्री है वो बिल्कुल से नॉर्सेट के लायक है। ओके, ध्यान रखना है अगर extra corporeal shock wave therapy वो चल रहा है ना, तो स्टोन जो क्या है ग्रेनुलस, यानी स्टोन जो टूटी हुई स्टोन है जिसे टूटती है और passed urine within few days after the procedure, यानी दिन तक जो ग्रेनुअल्स हैं स्टोन के टूटी हुई ब्रेक हुई है उससे एक्स्ट्रा कॉर्पोरल शॉकवेव थेरेपी से लिथोट्रिप्सी से, उससे क्या है ब्रेक डाउन हुई है, वो यूरिन के साथ कुछ दिन तक आती रहेगी, ये अपने को बताना है क्लाइंट को। ओके, ये इंस्ट्रक्शन करना है। हेमंत सिंह चौधरी जी राम राम। चलिए रेशनल देखिए इसका क्या रेशनल रह रहा है इसका, ये देखिए रेशनल आपके सामने। तो फ्रेंड्स रेशनल के अंदर है the stone is broken into fine strand, okay, which is selected into client urine with a few days after the procedure. The client may feel some discomfort from the shock wave. Hematuria is common after the procedure. The presence of clot in the urine need to report to physician. Clot could indicate the complications such as hematuria, hematoma. तो फ्रेंड्स ये क्या है, नॉर्मल चीज़ है, नॉर्मल फिनोमिना है जिसके अंदर क्या है कुछ दिनों तक क्या है स्टोन पास आउट होती रहेगी यूरिन के साथ में, और उसका नॉर्मल फिनोमिना ये भी है कि वो डिस्कम्फर्ट फील करेगा शॉक वेव थेरेपी की वजह से, और हेमेचूरिया हो सकता है, यूरिन के साथ ब्लड आ सकता है, ये प्रोसीजर का नॉर्मल है। अगर यूरिन के साथ में ब्लड के क्लोट आ रहे हैं तो अपने को क्या करना है, फिजिशियन को रिपोर्ट करना है कि भी क्लोट आ रहे हैं। ये किसकी कॉम्प्लिकेशन है, हेमेटोमा की, यानी हेमेटोमा हो रखा है अंदर, इसकी कॉम्प्लिकेशन है, क्लोट नहीं आने चाहिए। यूरिन के अंदर ब्लड आ सकता है, हेमेचूरिया हो सकता है, बट क्लोट नहीं आने चाहिए। ओके, डिस्कम्फर्ट वगैरह फील हो सकता है, डोंट वरी। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर जिसने थर्ड किया था वो बिल्कुल से राइट आंसर था, इसकी pdf वगैरह आपको अवेलेबल करवा देंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन लेंथी है ना, देखिए खिसक रहे हैं, जो भी आ रहा है चला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बताइएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो ठीक है, क्वेश्चन मीडियम का है। एक client with chronic renal failure, chronic renal failure का एक पेशेंट है, हैज इन इंडवेलिंग जो है peritoneal catheter in the abdomen. क्या है, पेरिटोनियल कैथेटर लगा हुआ है, इंडवेलिंग पेरिटोनियल कैथेटर लगा हुआ है। Chronic kidney fail, renal failure का जो पेशेंट है और पेरिटोनियल डायलाइसिस, पेरिटोनियल डायलाइसिस उसका हो रख, हो रहा है। विच The abdominal dressing covering the abdomen, the nurse plan to immediately. यानी सीधी सी बात बताएँ कि लंबे टाइम से जो है क्रोनिक रीनल फेलियर का पेशेंट है, उसको क्या है पेरिटोनियल डायलिसिस के लिए पेरिटोनियल कैविटी के अंदर कैथेटर लगा हुआ है और नहलाते टाइम क्या है स्पिल मतलब चला गया वाटर, जो एब्डोमिनल जो ड्रेसिंग थी उसके नीचे पानी चला गया है। जब पेशेंट को नहला रहे थे जहाँ पे कैथेटर लगा हुआ है पानी चला गया ड्रेसिंग के नीचे, तो नर्स क्या करेगी भाई, इमीडिएटली क्या करेगी अगर उस ड्रेसिंग के नीचे पानी चला गया? Change the dressing, reinforce the dressing, flush the peritoneal dialysis catheter और scrub the catheter with povidone iodine. क्या करेगी भाई, ड्रेसिंग को चेंज करेगी या रीइंफोर्स करेगी ड्रेसिंग को, या क्या करेगी पेरिटोनियल डायलिसिस का जो कैथेटर है उसको फ्लैश करेगी या स्क्रब करेगी पोविडीन आयोडीन से। बताइए। Change the dressing, option D आ रहा है और ए आ रहा है, है ना। तो फ्रेंड्स चलिए राइट आंसर आपको बता देते हैं। नॉरसेट के लाइक क्वेश्चन क्या है, आपने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसे क्वेश्चन नॉरसेट के अंदर आते हैं, जिसने भी दे रखा है हंड्रेड वन परसेंट ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल से एग्जैक्ट आते हैं वहाँ पे। चलिए बताते हैं इसके राइट आंसर की बात। तो चेंज द ड्रेसिंग जिसने किया है वो एक्सीलेंट आंसर है भाई, बिल्कुल से एक्सीलेंट आंसर है। क्रोनिक, अब हिंदी लैंग्वेज के अंदर सुनिए, क्रोनिक टाइम से कोई रीनल फेलियर का पेशेंट है तो उसको सभी को पता है डायलिसिस करते हैं, तो इसके अंदर बताया भी पेरिटोनियल डायलिसिस किया जा रहा है। तो पेरिटोनियल डायलिसिस करेंगे तो पेरिटोनियल केविटी है एब्डोमेन, जो वहाँ पे क्या कैथेटर लगाते हैं और उसके ऊपर ड्रेसिंग कवर करके रखते हैं। ओके, तो पेशेंट को नहला भी, नहलाना भी होता है, पेरिटोनियल डायलिसिस वाला पेशेंट तो है, नहाता है, घूमता फिरता है, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उसको नहलाते टाइम क्या हो, ड्रेसिंग के नीचे पानी चला गया, वाटर चला गया, तो नर्स को क्या करना है, ड्रेसिंग को चेंज कर देना है इमीडिएटली। ये जो है बिल्कुल से राइट आंसर रहेगा। ओके, चलिए इसका रेशनल देख लीजिए, रेशनल आपके सामने फटाफट से, मेरी लैंग्वेज अगर समझ नहीं आ रहा है तो आप इसको भी देख सकते हो। Client with peritoneal dialysis catheter are at the high risk of infection, यानी कैथेटर जो है मेन पॉइंट रहता है जहाँ से इन्फेक्शन हो सकता है पेरिटोनियल कैविटी के अंदर, जिसको पेरिटोनाइटिस बोला जाता है। Okay, a dressing that is wet गीली is a condition of bacteria reach to catheter in certain site. The nurse ensure that the dressing is keep dry at time, यानी अगर वेट हो गया है वो ड्रेसिंग वाला साइड तो उसको क्या करना है, चेंज करना है, और वेट वाली साइड के अंदर बैक्टीरिया ग्रो करने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ओके, इसलिए क्या करना है, ड्रेसिंग को व-, अ, जो है ड्राई रखना है, तो इसके लिए ड्रेसिंग चेंज कर देना है फटाफट से। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा क्वेश्चन का आज? राम राम जी, इंद्राज सिंह जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स। जोड़िए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अपने दोस्तों को लेके आइए आज। चलिए next question, which client require contact precaution except one. Option दिए गए हैं, इसके अंदर कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिससे ये इंडिकेट होता है कि ये पेशेंट है, इसको कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन नहीं रखना। एक्सेप्ट का क्वेश्चन है, कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन कौन से पेशेंट के अंदर नहीं रखना है। सबके अंदर कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन रखना है अपने को, एक को छोड़ के। अ पेशेंट विथ बम्प्स और पेशेंट विथ स्केबीज और patient with respiratory syncytial virus, okay. और ऑप्शन जो फोर है वो है एक क्लाइंट इन्फेक्टेड विथ मल्टीपल जो मल्टी ड्रग्स रेसिस्टेंट ऑर्गेनिज्म। कौन सा पेशेंट है उसको कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन नहीं रखना। एक client with scabies, contact precaution कौन से पेशेंट के अंदर नहीं रखना है। Hello sir, good evening Ram Chaudhary ji. Four, Guru Singh, Gurdeep Singh D, Dhiru Singh D. जिसने डी किया है ना वो नॉरसेट के बिल्कुल भी लायक नहीं है। आपको ये नहीं पता कि मल्टीपल ड्रग्स रेसिस्टेंट ऑर्गेनिज्म वाली थेरेपी के अंदर भी कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन क्यों नहीं रखेंगे, उसके ड्रग्स पहले से रेसिस्टेंट हो सकती है तो इन्फेक्शन वगैरह नहीं हो सकता। मम्प्स वाले को नहीं रख सकते। ऑप्शन जिसने ए कर रखा है, क्या किसी ने किया है क्या? बढ़िया है जी ब्रजेश कुमार जी, जिसने ऑप्शन ए किया है ना उसका तो है बिल्कुल से राइट। और अपना स्कोर लिखते रहना, लास्ट के अंदर स्कोर ईमानदारी से जरूर बता देना है ना, बदमाशी नहीं करनी है बिल्कुल से। एक्सेप्ट का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन नहीं रखा जाता मम्प्स के अंदर। मम्प्स के अंदर कौन सा प्रिकॉशन रखा जाता है ये लीजिए, आपको विश्वास नहीं होगा फिर। ये दी देखिए आपके सामने रेशनल है पूरा, ये देखिए screen full. Contact precaution are initiated when disease transmission occur from direct contact, यानी जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से डिजीज स्प्रेड होती है उसके लिए क्या है, कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन रखा जाता है। With a direct contact with a client और हिज और हर इन्वायरमेंट, मतलब इन्वायरमेंट के अंदर। Disease that require that use to contact precaution include cology, colongy, colony, colonization, sorry, colonization और इन्फेक्शन विथ मल्टीपल जो है multi drugs resistant organism, respiratory syncytial virus और Shigella and other enteric pathogen, wound infection, herpes simplex virus या scabies and disseminated varicella zoster virus का जो पेशेंट है उसको क्या है, कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन रखना है। बट यहाँ पे लास्ट में देखिए with mumps required droplet precaution, mumps के लिए कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन नहीं रखना है, मम्प्स के लिए क्या रखना है, ड्रॉपलेट प्रिकॉशन रखना है।
ओके, और जो डिजीज दे रखी है ना ये, इनके अंदर क्या है, अपने को कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन रखना है। मम्प्स के अंदर ओनली फॉर ड्रॉपलेट इन्फेक्शन रखना होगा। ओके, तो ये बहुत सारी डिजीज यहाँ पे दे रखे हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना जो है, जिसके अंदर मल्टी ड्रग्स रेसिस्टेंट ऑर्गेनिज्म है, रेस्पिरेटरी सिंसाइटल वायरस वाला है, सिंगेला है, एंड अदर इंटेरिक पैथोजन जो होती हैं इनके लिए, और वुंड इन्फेक्शन के लिए, और हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस और स्केबीज के लिए, इन सब के लिए क्या है, कॉन्टैक्ट प्रिकॉशन होता है। ओके, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने से ये बीमारी फैल सकती है। मम्प्स के लिए क्या है, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन रखा जाता है। ऑप्शन जो ए बताया था ना, जो मम्प्स था वो ये था ऑप्शन आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये लीजिए क्वेश्चन, और भी इंटरेस्टेड आपके लिए बहुत ही अच्छा question. The nurse is assessing in the care of a client who is to the cardioverter, यानी एक पेशेंट है जो क्या है, कार्डियोवर्टेड पे है, यानी कार्डियोवर्टेड मतलब कार्डियक मॉनिटर वाली जो सी पी डिफिब्रिलेशन नहीं देते, वो मॉनिटर, उस मॉनिटर पे है। The nurse plan to set the monophasic defibrillator. Monophasic defibrillator होता है, बाईफेजिक डिफिब्रिलेटर होता है। तो ये बता रहा है कि मोनोफेजिक डिफिब्रिलेटर के ऊपर पेशेंट है। To which of the following starting energy range level depending on the specific physician prescription, यानी मोनोफेजिक डिफिब्रिलेटर जो है उसके अंदर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार एनर्जी कितनी रखी जाती है उसको देते टाइम। डिफिब्रिलेटर देते हैं तो उसके अंदर जूल के अंदर एनर्जी पड़ते हैं ना अपन, फर्स्ट में कितने रखते हैं, सेकंड में कितने रखते हैं, थर्ड में कितने रखते हैं। तो ये बताना है आपको कि मोनोफेजिक डिफिब्रिलेटर अगर है और कार्डियोवर्टर यानी डिफिब्रिलेटर उसको देना है पेशेंट को, तो उसके अंदर एनर्जी कितनी रखेंगे डॉक्टर ने prescription specific depending on physician prescription. ये क्वेश्चन गलत किया ना तो बिल्कुल से अच्छी बात नहीं है। सही अभी तक किसी का नहीं आया। गुड इवनिंग जी गायत्री यादव जी, क्वेश्चन को समझ रहे हो क्या? मोनोफेजिक डिफिब्रिलेटर बता रहे हैं, the nurse plan to set the monophasic defibrillator, underline कर देते हैं। स्टार्टिंग के अंदर एनर्जी कितनी देनी है, ऐसे तो एनर्जी तो बढ़ाते जाते हैं धीरे धीरे। इंद्राज सिंह जी और सरोज परोदा जी, मोहित राठौड़ जी, बिल्कुल से तीनों का आंसर अभी तक राइट आया है। हेमंत सिंह जी का राइट आंसर, हेमंत चौधरी जी का बिल्कुल से राइट आंसर है। राइट आंसर की बात करते हैं फ्रेंड्स, ऑप्शन जिसका ए था ना वो तो नॉर्सेट में गया। ओके, बिल्कुल से जो राइट आंसर है वो ए। हमने बताया था भाई मोनोफेजिक के ऊपर बार बार अंडरलाइन कर रहे हैं और इनिशिएटिंग यानी स्टार्टिंग के टाइम में मोनोफेजिक के अंदर जो रेंज रखते हैं ना डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन के अंदर स्पेसिफिक रेंज जो रखते हैं वो 50 से 100 जूल रखा जाता है। जिसका आंसर ए था वो तो था राइट, जिसका बी सी डी था उसका बिल्कुल से हंड्रेड वन परसेंट रॉन्ग था। Okay, monophasic defibrillator initiating starting के टाइम में एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है जो लगाते हैं, पहले 50 से 100 जूल यूज में लेते हैं, उसके बाद में डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन करता रहता है। ओके, आगे ब्रिजेश कुमार जी बहुत बहुत धन्यवाद जी, थैंक यू। आज मेरे को लगता है वन हैंडेड जल्दी होने वाले हैं, है ना। वंदना जी सब देखो मेरा जो है डोपामिन ज़्यादा सिक्रेट हो रहा है, ऐसे मत करो। जो देखिए फ्लक्चुएशन हो रही है रेंज ईसीजी की तरह, ऐसे कभी बढ़ रहे हैं 80 जा रहे हैं, कभी पिचासी जा रहे हैं, ऐसे हो रहा है, कभी 20 30 50 100 ऐसे हो रहा है ना। चलिए बढ़ाते रहिए डोपामिन, आपके लिए कुछ ना कुछ करेंगे। अगर आज डोपामिन और बढ़ा तो बहुत जल्दी आपके लिए टेस्ट सीरीज भी बंदोबस्त कर देंगे, बहुत जल्दी, बहुत अच्छे से। Okay, free of cost test series होती है। चलिए आपके सामने रेशनल कि मोनोफेजिक के अंदर क्यों रखते हैं। देखिए cardioversion is synchronised counter shock. Cardioversion क्या है? सिंक्रोनाइज काउंटर शॉक है। सिंक्रोनाइज काउंटर शॉक का मतलब क्या सुनते हैं? काउंटर का मतलब होता है एक प्लेस, एक जगह मान लो, और जहाँ पे मतलब इमरजेंसी के अंदर जो देते हैं ना, इसके अंदर मोनोफेजिक वाला देते हैं। For example road traffic accident हुआ, कॉल आया और अपन चक इस मॉनिटर को और दौड़ खड़े हुए चल भी रहे वहीं पे। ओके, जब तक और फैसिलिटी नहीं होती तब तक इसको मॉनिटर को यूज में लिया जाता है। ओके, जब तक नेक्स्ट स्टेप नहीं आती। चलिए तो काउंट जो है synchronised counter shock to convert and under stable rhythm to the stable rhythm, यानी भाई उसकी रिदम है वो अंडर स्टेबल रिदम है, यानी उसकी डिस्टर्ब है रिदम जो हार्ट की है, उसको रिदम को सेट करने के लिए, स्टेबल के अंदर लेने के लिए, यानी अनस्टेबल रिदम है उसको स्टेबल करने के लिए when the client in cardioverted, okay, the defibrillator is change the energy level prescribe by the physician, यानी एनर्जी के लेवल कैसे चेक करना है वो फिजिशियन के ऊपर डिपेंड करता है। फिजिशियन बताता है फर्स्ट रेंज रहती है वो रहती है, देखिए cardioversion is usually start starting के अंदर 50 से 100 जूल ही रखा जाता है, ध्यान रखना है इस चीज़ का। और चलिए आपको वो बता दिया कि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट या कुछ भी हुआ है वहाँ पे अगर इनिशिएटिंग ज़रूरत पड़ती है इसकी जल्दबाजी के अंदर तुरंत उसकी रिक्वायरमेंट होती है, तो अपने को क्या करना है, ये जो कार्डियो जो मोनोफेजिक वाला होता है ये मोस्टली यूज में लिया जाता है इसके लिए। ओके, क्या बात है फ्रेंड, डोपामिन कम कैसे हो रहा है? गुड इवनिंग, कोई दिक्कत नहीं है शिनू जी, आपके लिए प्रेयर करेंगे आपकी हेल्थ जल्दी से सही हो जाए और जो है अच्छे से प्रिपरेशन कर सको शीनू जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बताइए फटाफट से आंसर।
जो नॉर्सेट चाहिए ना जिसको, उसका ध्यान रखना है ना। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, जिसने पहले एग्जाम दे रखा है, इस बार दिया है नहीं हुआ, उसको पता होगा इस चीज़ का कि कितने कितने लेंथी क्वेश्चन आए थे और कैसे क्वेश्चन आए थे। लॉजिकली क्वेश्चन है, ज़्यादा वो टफ वाले भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A nurse is caring for a pregnant client, pregnant female की नर्स केयर कर रही है, who is receiving IV infusion of magnesium sulphate. एक प्रेग्नेंट फीमेल है, उसको क्या है भाई, M G S O four चल रहा है। To provide a safe environment the nurse ensure that which priority item at the bed side. Pregnancy के अंदर चल रहा है भाई M G S O four magnesium sulphate, तो नर्स बेड साइड क्या रखेगी सेफ्टी के लिए? कैल्शियम ग्लूकोनेट, कैल्शियम ग्लूकोनेट, क्या बात है। क्वेश्चन बड़ा है, मजा आ रहा है ना। अब मैं डायरेक्टली ऐसे भी तो बोल सकता था मैग्नीशियम सल्फेट का एंटीडोट क्या होता है, बट नहीं, नॉर्सेट यही देता है, लैंग्वेज बढ़ा के और कंफ्यूजन करना उसका काम है, पैसा है उसका, तभी अपने को पैसा देता है वो सत्तर बहत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये, है ना। ऐसे नहीं देता इतना पॉकेट में, वो चाहता है कि देखते हैं जो अपने पास क्वालिटी क्रीम आती है उसका दिमाग कितना घिसता है, कितना चलता है। बाकी बात तो यही पूछ रहा है कि भाई मैग्नीशियम सल्फेट अगर दे रहे हैं तो सभी को पता है एंटीडोट ही पास रखेंगे, अगर मैग्नीशियम सल्फेट की टॉक्सिसिटी हो जाती है तो अपन तो है तुरंत एंटीडोट उसको दे देते हैं। तो tongue blade, percussion hammer, calcium gluconate injection और पोटेशियम क्लोराइड इंजेक्शन, तो सभी को पता है फ्रेंड्स कैल्शियम ग्लूकोनेट ही यूज में लेंगे सबसे पहले। तो मैग्नीशियम सल्फेट अगर दे रहे हैं तो हो सकता है मैग्नीशियम सल्फेट कंटिन्यू है और मैग्नीशियम सल्फेट चलते चलते बहुत ज़्यादा हो गई। ओके, तो इसके अंदर मैग्नीशियम सल्फेट जब देते हैं ना फ्रेंड्स, बहुत सारे इसके अंदर प्रिकॉशन रखा जाता है। ओके, तो इसके अंदर क्या प्रिकॉशन रखा जाता है वो रेशनल के अंदर देखेंगे भी मैग्नीशियम सल्फेट कैसे देते हैं और इसके प्रिकॉशन क्या-क्या होता है। जैसे परकशन हैमर होता है, ये भी पास में होना चाहिए, पर क्वेश्चन के अंदर प्रायोरिटी पूछा है। ओके, देखिए विच प्रायोरिटी, ये है नॉर्सेट का फेवरेट, यही है प्रायोरिटी वाला है ना, ये यहाँ से पीछा नहीं छोड़ता, यहाँ वाले खींच के लेके आते हैं ये। तो प्रायोरिटी क्या रहेगी, तो प्रायोरिटी तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो एंटीडोट ही रहेगा। एंटीडोट के बाद में जो कुछ होता है या फिर नॉर्मल मैग्नीशियम का लेवल ज़्यादा बढ़ा हुआ है, थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ है, तो अपन परकशन हैमर से अपन जो है डीप टेंडन रिफ्लेक्स वगैरह चेक करते हैं। ओके, चलिए तो इसका राइट आंसर क्या था, सी। चलिए इसका रेशनल दिखाते हैं आपको क्या रेशनल रह रहा है इसके पीछे। चलिए देखिएगा रेशनल आपके सामने। Magnesium sulphate is a central nervous system depressant. M G S O four होता है सी एन एस को डिप्रेस करता है, रिलैक्स स्मूथ मसल्स, और स्मूथ मसल्स जो होती है उनको भी रिलैक्स करता है। ओके, अब देखिए आगे, toxic effect of magnesium sulphate में cause loss of deep tendon reflex. सभी को पता फोर की टॉक्सिसिटी हो जाती है तो डीप टेंडन, जो डीप टेंडन रिफ्लेक्स है वो एब्सेंट हो जाते हैं, लॉस हो जाते हैं। ओके, और heart block, respiratory paralysis and cardiac arrest वाली कंडीशन भी M G S O four के बढ़ने की वजह से हो सकती है। The antidote of M G S O four magnesium sulphate is calcium gluconate, यानी M G S O four का एंटीडोट क्या है, calcium gluconate, and should be enable at the client bed side. तो इसलिए अवेलेबल क्या रखना है, बेड साइड कैल्शियम ग्लूकोनेट रखना है, ये फर्स्ट प्रायोरिटी है। ओके, ये percussion hammer may be important to assess deep जो है reflexes, but it is not a priority. यहाँ पे दे रखा है ना, परकशन हैमर भी रखना है बट ये प्रायोरिटी नहीं है। प्रायोरिटी के अंदर क्या जाएगा, कैल्शियम ग्लूकोनेट जाएगा। क्वेश्चन के अंदर यहाँ और कुछ भी सीखने को मिला है आपको, है ना। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डिप्रेस करता है, स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करता है और कार्डियक इफेक्ट करता है, और ओके, और रेस्पिरेटरी पैरालिसिस भी करता है, कार्डियक अरेस्ट भी करता है। ये बहुत सारी चीज़ें M G S O four की वजह से आपने अपने को नई चीज़ें सीखने को मिली है विथ रैशनल के साथ में। ओके, तो जहाँ तक उम्मीद है ना आपको जाते जाते कुछ और अच्छा भी बता के जाएँगे आज कल की तरह। जो इंटरेस्टेड है, जिसको ड्रीम है ना कि नहीं मेरे को फॉर्मेलिटी नहीं करना, पढ़ना है, वो तो आएगा, और बोलते हैं ना कहने से कोई नहीं आएगा। शीनू जी तभी तो सरप्राइज था, कल बोला था ना आपको कि अच्छे से रैशनल के साथ में ऐसा प्रिपरेशन करेंगे, प्रिपेयर करवाएँगे आपको, ताकि आपको ये pdf भी मिलेगी ना तो चार बार पढ़ोगे इसको, क्योंकि वीडियो को भी बार बार देखोगे, जो चीज़ मैं नहीं बता रहा हूँ आप वीडियो को पॉज करके भी देखोगे तो भी आपको आनंद आएगा। ओके, टारगेट नॉट सेट, हाँ टारगेट नॉट सेट ये मानना पड़ेगा इस क्वेश्चन के अनुसार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जो अदर तैयारी करते हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि फ्रेंड्स जो थ्योरेटिकली पोर्शन अपन पढ़ रहे हैं, फॉर एग्जांपल अपने पढ़ा कि M G S O four का एंटीडोट क्या होता है, ये चीज़ भी इफेक्टिव है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, the nurse administer digoxin, digoxin को दूसरे नाम लिनॉक्सिन भी बोल सकते हैं अपन, ब्रांड नेम और हो सकता है। ओके, क्या करना है, डिजॉक्सिन देना है zero point two five M G by month mouth, oral cavity के द्वारा देना है, डिजॉक्सिन देना है और zero point two five M G देना है, rather than prescribed dose zero point one two five M G the client which should the nurse implement first. Next night normal बात के अंदर सुनिए आप, तो क्या है, डिजॉक्सिन देना है, कितना देना है, 0.25, और नर्स ने क्या किया, नर्स ने क्या किया, सॉरी ये जो है देना तो प्रिस्क्राइब था, प्रिस्क्राइब डोज one one two five थी और नर्स ने क्या किया, 0.25 दे दिया, यानी जितनी देनी चाहिए थी 0.125 देना था और इसने क्या कर दिया, डबल दे दिया, 0.25 दे दिया, यानी रेंज से डबल दे दिया। डॉक्टर ने बोला भाई 500 एम जी देना, अपन ने क्या किया, 1000 एम जी दे दिया फॉर एग्जाम्पल। तो यहाँ पे प्रिस्क्राइब डोज थी 0.125 और अपने दिया कितना, 0.25। तो what should the nurse implement first, सीधी सी बात यह है भाई, आपको जितना बोला उसको उससे आपने डबल दे दिया। डिजॉक्सिन को छोड़ो, सबको छोड़ो, आपको तो पैरासीटामोल 500 एम जी बोल दिया और आपको 1000 दे दिया आपको आपने, तो पैरासीटामोल तो ज़्यादा, अ, जो है डेंजरियस नहीं है।
फिर भी डिजॉक्सिन बहुत ज़्यादा डेंजरियस है, जितनी डोज दी है उससे डोज दे रहे हैं, यानी अपन उसको मारने की पूरी प्लानिंग है अपनी कि हाँ अभी तेरे को ख़त्म करने वाले हैं, रुक जा। ओके, तो नर्स सबसे पहले क्या करेगी, उसने गलत डोज दी है, क्या करेगी, काम क्या रहेगा उसका? सबसे first write the incident report, लिखेगी इंसिडेंट जो आपने घटना की है उसके बारे में लिखेगी क्या सबसे पहले, या tell the client about the medication error, या बताएगी पेशेंट को कि भाई तेरे जो मेडिसिन लगाई है ना गलत लगा दी, वो नहीं मरेगा तो भी मर जाएगा वैसे भी। एडमिनिस्टर डिजॉक्सिन इम्यून फेब, यानी उसका एंटीडोट वगैरह देगी, या tell the client about the adverse effect of digoxin, या क्लाइंट को बताएगी देख भाई डिजॉक्सिन की वजह से तेरे को ये ये हो सकता है। क्या करेगी नर्स, सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी क्या रहेगी? जिसने इसका आंसर दिया नॉरसेट गारंटी, लो हंड्रेड वन परसेंट दीजिए आंसर। आज आपकी क्रीम यहीं पे देखते हैं नॉरसेट के बिना ही। जिसका आंसर आ रहा है ना राइट, वो सौ परसेंट नॉरसेट का हकदार है। मोहित जी अलग आ रहे हैं। First priority Sanket, Pooja Chaudhary A, Neetu Singh, Indraj Singh. Indraj Singh का आंसर मैक्सिमम राइट जाता है, कॉपी मत करना। इंद्राज सिंह, सी धर्मेंद्र कुमार जी, पूनम राठौड़ जी, इंद्राज सिंह जी। तो भाई इंद्राज सिंह जी का नाम ले लिया तो क्रीम तो वहीं से निकलती है भाई। ऑप्शन जिसका ए है वो तो नॉरसेट के फिक्स हो गया। जहाँ वोटिंग ज़्यादा हो रही है वहाँ तो टोटा ही पड़ता है बार, है ना। ये गलत है, छोड़ो इसको, एंटीडोट नहीं देंगे। नर्स विदाउट डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन कैसे एंटीडोट दे देगी? ओके, यहाँ क्या लिख रखा है, which should the nurse implement first. सबसे पहले नर्स क्या करेगी, डॉक्टर के विदाउट गाइडलाइंस के दे देगी। अरे भाई चलो कोई नहीं, डबल डोज दे भी दिया तो उसको क्या पता कि डबल डोज दी है तो साइड इफेक्ट हो गया, तुरंत थोड़ी हो गया, तुरंत हुआ था। ये तो बताया है कि भाई आपको आपने जितना डोज दिया उससे डबल दे दिया, आपने डबल चला दिया, उसके अंदर साइड इफेक्ट तो अभी भी नहीं बता रखा कि पेशेंट के अंदर क्या कंडीशन हो रखी है, कुछ नहीं हो रखा पेशेंट के अंदर, तो कुछ दिया ही नहीं अपने को कि पेशेंट को डबल डोज दिया वो मर रहा है, ये हो गया वो हो गया, तब तो अपन क्या करते हैं, मान के चलो एंटीडोट दे भी देते हैं कि भाई हो सकता है टॉक्सिसिटी होगी। ऐसा तो कुछ लिखा ही नहीं क्वेश्चन के अंदर, तो ये लिखा है प्रिस्क्राइब डोज से डबल डोज दे दिया, नर्स क्या करेगी, सबसे पहले लिखेगी उस चीज़ को, भाई मैंने गलती कर दी, और उसके बाद डॉक्टर को बोलेगी, और डॉक्टर के बाद में जो डॉक्टर एडवाइस करता है उसको लगाएंगे।
चलिए, हाँ इंद्राज सिंह जी, एक बार तो क्वालिफाई हो गए सर, आपकी अब की बार फाड़ दूँगा, आपकी आशीर्वाद रहा तो। इंद्राज जी जरूर जरूर बिल्कुल से। हाँ नॉरसेट का अभी देखिए मेरा वो बढ़ रहा है डोपामिन, देखिए हंड्रेड के पास जा रहे हैं कैंडिडेट, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है ना। ये चीज़ मतलब बहुत इजी क्वेश्चन है, बट आपने दिमाग ही पड़ता है। ऑप्शन ए, चलिए इसका रेशनल देखिए आप तो कि क्यों हुआ, मेरी बातों पे विश्वास भी नहीं होगा, कईयों को ऐसे सोच रहे होंगे नहीं सर ऐसे कैसे हो सकता है। देखिए रेशनल आपके सामने, अकॉर्डिंग टू एजेंसी पॉलिसी, एक पॉलिसी होती है, कोई गाइडलाइंस होती है हॉस्पिटल की हर एक चीज जगह की, the nurse should file and incident report. Nurse क्या करेगी, फाइल करेगी इंसिडेंट रिपोर्ट को सबसे पहले। When a medication error, medication error हो गया तो सबसे पहले वो क्या करेगी, रिपोर्ट करेगी, लिखेगी। ओके, अकर इन द जो है सोनू ग्रेविया जी, पूजा चौधरी जी, धन्यवाद जी। चलिए तो यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे पहले क्या करेगी, जो एरर हुआ है उससे क्या करेगी, मेडिकेशन को उसके बारे में रिपोर्ट करेगी, लिखेगी। Occur to accurately document the fact, ऐसे नहीं भाई अपन लिखते ही नहीं है, क्या पता चलेगा, हो सकता है बीमार थे ये तो यूँ ही मर गया, ऐसे ही मर गया, बीमार तो पहले ही चल रहा था, अपन बताना ही नहीं है, नहीं ऐसा नहीं करना है, आपको रिपोर्ट में लिखना है। ओके, नेक्स्ट क्या करना है, the nurse should also contact the physician because the in this situation the client received too much medication. यानी उसके बाद आपको क्या करना है, डॉक्टर साहब को बुलाना है कि डॉक्टर साहब आइए, मैंने तो बहुत बड़ा काम कर दिया, आपसे भी बड़ा, आपकी सीनियर बन गई मैं आज। ओके, तो फिर डॉक्टर को बुलाना है सेकंड नंबर पे, फर्स्ट प्रायोरिटी ये रहेगी, उसको रिपोर्ट करना है, लिखना है। ओके, चलिए चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Good evening K M Babita ji, late हो गई, देखिए जी डोपामिन फिर डाउन कर दिया। हाँ माल प्रैक्टिस ही है ये। माल प्रैक्टिस के अंदर क्या होता है, माल प्रैक्टिस तो वो होता है जो एक प्रोफेशनल बंदा करता है ना, वो माल प्रैक्टिस है। तो अपन तो प्रोफेशनल है सदा से ही, नर्सिंग वाले तो प्रोफेशनल ही रहते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, थोड़ा सा लेंथी है, टेंशन नहीं लेना, बिल्कुल से इजी क्वेश्चन है। सेट कर देता हूँ इसको मैं, बताइए। The nurse is caring for a client who has brain death. एक ब्रेन डेथ वाला है, उसकी नर्स केयर कर रही है। भाई ब्रेन डेथ हो गया इसकी, क्यों केयर कर रहे हो, इसको टाइम वेस्ट कर रहे हो। एंड चलिए ओके, चलिए तो ब्रेन डेथ का क्या है, पेशेंट है और नर्स उसकी केयर कर रही है। And is a potential organ donor. क्या करेगा भाई, केयर इसलिए कर रही है कि वो ऑर्गन जो है डोनेट करेगा। ओके, ऑर्गन डोनेट करेगा। ब्रेन डेथ वाले को क्लिनिकली डेथ डेथ भी बोलते हैं ना, तो कल ही अपन क्वेश्चन पढ़ा था। ओके, तो क्या करेगी नर्स? ऑर्गन डोनेट करवाएगी family to discuss organ donation. Nurse in review the client medication report for potential to organ donation include. भाई क्या बात है, क्वेश्चन के अंदर डायरेक्टली यही पूछा है, ब्रेन डेथ का पेशेंट है, उसकी नर्स केयर कर रही है और उसको क्यों कर रही है कि भाई ऑर्गन डोनेट करना है, तो अप्रोप्रिएट जो है फैमिली से डिस्कशन करेगी ऑर्गन डोनेट करने से पहले एंड मेडिकल रिपोर्ट करेगी। क्या मेडिकल रिपोर्ट करेगी जिसके थ्रू ये पता चलेगा, एक मेडिकल रिपोर्ट आएगी उसकी जिससे कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है ऑर्गन डोनेट करना, यानी ये ब्रेन डेथ वाला पेशेंट है, ये ऑर्गन डोनेट कर ही नहीं सकता। नर्स ने तो क्या किया, ब्रेन डेथ वाले पेशेंट को प्रिपेयर किया, फैमिली वालों को मनाया कि भैया ऑर्गन डोनेट करवाओ, चलो उसने हाँ कर दिया करेंगे, पर ऑर्गन डोनेट करने से पहले टेस्ट किया ना उसका, तो टेस्ट के अंदर ऐसी कुछ चीज़ें आई जिससे ये पता चला कि ऑर्गन डोनेट ये कर ही नहीं सकता। गुड इवनिंग जी रानी कौशल जी। ओके, तो कौन सा रिपोर्ट देखने को मिलेगा जिससे ये पता चलेगा कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, ये ऑर्गन डोनेट नहीं कर सकता? Option A allergy to penicillin, अगर पेनिसिलिन से एलर्जी है तो क्या वो ऑर्गन डोनेट नहीं कर सकता? Option B hepatitis B infection, क्या उसको अगर हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन है तो ऑर्गन डोनेट नहीं कर सकता? Option C older than twenty years old, अगर ओल्डर देन ट्वेंटी ईयर्स से है तो नहीं कर सकता। ऑप्शन डी है हिस्ट्री ऑफ फॉरेन ट्रेवल, यानी अदर कंट्री से ट्रेवल करके आया है तो क्या वो ऑर्गन डोनेट नहीं कर सकता? आंसर दीजिएगा, बिल्कुल से राइट आंसर दीजिएगा, डाइवर्ट नहीं होना है, सोच समझ के दीजिएगा। यहाँ पे मैंने एक चीज़ और लिख रखी है, अगर आपको समझ आ गई है, जो बंदा प्रैक्टिस कर रहा है उसको समझ आ गया होगा। मेडिकल रिकॉर्ड, मेडिकल रिकॉर्ड का नाम आते ही दो चीज़ तो हट गई फ्रेंड्स। ये मेडिकल रिकॉर्ड है क्या? दो चीज़ हट गई, मानते हो ना इस चीज़ को? सी और डी हट गई, क्योंकि ट्वेंटी ईयर्स है भाई, मेडिकल रिकॉर्ड का क्या मतलब है इसमें? तेरी उम्र है बीस साल तो अच्छी बात है, और तू विदेश से आया तो ये और भी अच्छी बात है, तो इसमें मेडिकल रिपोर्ट का तो कोई लेना देना है नहीं। बच गई चीज़ दो, एलर्जी पेनिसिलिन से हो रही है इसलिए या हेपेटाइटिस बी से। तो फ्रेंड्स मेडिकल रिपोर्ट जो क्वेश्चन होता है उसके अंदर एक क्वेश्चन ऐसा छोड़ता है, बोलते हैं ना चोर चोरी करने से पहले कुछ ना कुछ पहचान छोड़ जाता है, तो वो पहचान इसने छोड़ दी कि मेडिकल रिपोर्ट चेक करनी है। तो मेडिकल रिपोर्ट के अंदर ये थोड़ी आता है एज और विदेश से आया है, तू घूम के आया होगा, सो करके आया होगा, हमें क्या मतलब है। ओके, और पेनिसिलिन से एलर्जी कोई ज़रूरी नहीं है, उसको भविष्य में पेनिसिलिन अपन देंगे ही नहीं, चलिए ये भी ज़रूरी नहीं है। ऑप्शन ज़रूरी तो ये है लाडलो, अगर ऑप्शन बी हेपेटाइटिस बी का उनको इन्फेक्शन है और उसको अगर ऑर्गन डोनेट किसी नेगेटिव वाले पेशेंट को कर दिया पॉजिटिव वाले का, तो जो नेगेटिव था वो डोनेट लेने के चक्कर में, सही होने के चक्कर में वो बिगड़ जाएगा, हेपेटाइटिस बी उसको हो सकता है। ओके, तो जिसको हेपेटाइटिस बी का इन्फेक्शन है उसका ऑर्गन डोनेट नहीं कर सकते, उसका ऑर्गन नहीं ले सकते, ट्रांसप्लांट नहीं कर सकते, बिल्कुल से कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहता है अगर मेडिकल रिपोर्ट करवाते हैं उसकी पहले तो।
जिसका आंसर राइट था सेकंड नंबर का, आप टेंशन मत के अंदर क्वालिफाई हो। अगर इनमें से एक आधा क्वेश्चन भी ना मिले नॉर्सेट के अंदर तो कमेंट कर देना, हंड्रेड वन परसेंट एक आधा क्वेश्चन मिलता जुलता आपको जरूर मिलने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं फ्रेंड्स। सामने देना पड़ना है ना, विश्वास देना बहुत जरूरी है। नर्सिंग विश्वास नहीं करते, खुद पे भी नहीं करते। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जो सॉरी रेशनल आपके सामने। A decent of had who had a hepatitis B infection cannot donate organ because the organ recipient may contracted the uh, जो है infection. Contraindication of organ donation do not include penicillin allergy and foreign travel. All through the foreign travel increase the risk of contact, uh, contracting certain communicable disease. यानी सीधी बात ये बता रहा है, अगर हेपेटाइटिस बी पॉजिटिव वाले का कैंडिडेट का आ, किसी को ट्रांसफर कर दिया तो वो अफेक्टेड हो सकता है। ओके, उसके अंदर क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहेगा। बट देखिए डोनेशन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड नहीं रहेगा अगर उसको एलर्जी है पेनिसिलिन से या फिर वो दूसरी कंट्री से आया है, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। बट अगर दूसरी कंट्री से आया है तो उसके अंदर रिस्क रह सकता है कम्युनिकेबल डिजीज का। फॉर एग्जाम्पल कोई चाइना से आया भारत के अंदर, तभी तो कोरोना फैला था। ओके, तो कोरोना तभी तो फैला था, वो घूम के आया कोई चाइना में देख के आया होगा भाई चाइना चाइना में क्या चल रहा है, तो चाइना देखने गया और कम्युनिकेबल डिजीज ले आया। तो ट्रेवल जो करके आया फॉरेन कंट्री से, उसके अंदर ये हो सकता है पेनिसिलिन का कोई लेना देना नहीं है, हेपेटाइटिस बी आप समझदार हो, अच्छे लोग हो, आपको आराम से समझ आ गया होगा। ज्योति साहू जी गुड इवनिंग जी। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ब्रजेश कुमार जी, वाह जी एक्सीलेंट जी, आएगा समझ में। देखो बानू प्रिया जी, देखिए क्वेश्चन अभी जो बता रहे हैं ना आपको हिंदी के अंदर इंग्लिश के अंदर, आप इस चीज को कैच करने को आपका मन नहीं करेगा। हमें पता है इतना बड़ा क्वेश्चन, देखिए ये क्वेश्चन देखते ही आपका दिमाग खराब हो जाएगा। नहीं बता रहा हूँ ना आपको क्वेश्चन कैच करने की, आपको बता रहा हूँ कि क्वेश्चन कैच कैसे करना है। ये पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ना आपको, पूरी क्वेश्चन क्यों पढ़ना है आपको, फालतू में टाइम थोड़ी है आपके पास। क्वेश्चन को एक बार पढ़ोगे तो पूरा, ऐसे नहीं कि पूरा पढ़ना ही नहीं है। और उसके बाद क्या है, अंडरलाइन, यानी एक दिमाग के अंदर सेटअप कर लेना है कि इसके अंदर ब्रेन डेथ का बोल दिया, और नेक्स्ट क्या बोला इसने, स्टैंडर्ड केयर करनी है इसकी या ऑर्गन डोनर करना है तो क्या ध्यान रखना है। यानी जो अंडरलाइन किया हुआ चीज है ना, उसके मसाले के ऊपर ही अपने को क्वेश्चन का आंसर डिपेंड करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाते हैं और इसके अंदर बात करते हैं। चलिए देखिए, पहले इंग्लिश में पढ़ेंगे, हिंदी में पढ़ेंगे, रेशनल बताएँगे, लॉजिक बताएँगे, सब कुछ करेंगे, एग्जैक्ट समझ आएगा, हंड्रेड वन परसेंट समझ आएगा। वन के होने वाला है, जल्दी से कर दीजिए, वन हंड्रेड होने वाले। The nurse monitor a the nurse monitor a client who has been diagnosed with brain death, यानी एक मॉनिटर कर रही है नर्स एक पेशेंट को और उसको क्या हुआ है, ब्रेन डेथ वाली कंडीशन है। ओके, And is a potential और उसको क्या है, ऑर्गन डोनेट करेगा। वही बात है जिसकी डेथ होगी ब्रेन की और डोनेट करेगा। Which clinical assessment data indicate to the nurse that the standard to of care as a organ donor has been maintain. सीधी सी बात यह है फ्रेंड्स, ऑर्गन डोनेट करेंगे ब्रेन डेथ वाले का तो नर्स क्या असेस करेगी, इस जो ब्रेन डेथ वाला कैंडिडेट है, पेशेंट है, इसके अंदर क्या चीज़ देखेगी जिससे ये पता चलेगा कि ऑर्गन जो डोनेट करेगा ये एकदम से सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका ऑर्गन डोनेट डोनेट करेगा तो अपन ले लेंगे, टेंशन। ओके, स्टैंडर्ड केयर कर रही है उस टाइम ऑर्गन डोनेट का फाइंड आउट करना है। समझ आ गया ना? ब्रेन डेथ का पेशेंट है, पोटेंशियल ऑर्गन डोनेट करेगा वो, और नर्स उसको असेस कर रही है कि स्टैंडर्ड केयर के टाइप में अपन क्या उसके अंदर देखेंगे जिसकी वजह से ये कहेंगे कि ऑर्गन डोनेट अगर करता है तो एकदम सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर उसके अंदर यूरिन आउटपुट जो है 100 एम एल पर हावर्स हो रहा है, अगर उसका पीएच है आर्टरीज का एबीजी निकालते हैं अंदर 7.32 है, अगर उसका कैपिलरी रिफिल टाइम है 5 सेकेंड है, अगर उसका ब्लड प्रेशर 90 बटा forty eight M M H G है, क्या चीज़ देखेगी जिससे ये पता चलेगा कि एकदम सही पेशेंट को चुना है अपने, इसका ऑर्गन डोनेट करवा देना चाहिए, बता दीजिए। और नॉर्सेट के अंदर लिए सिलेक्शन एक, एक ए के के आई एक की जीरो नौ ए, सर सी सही है, सी आ रहा है ना सभी का। नॉर्सेट में सिलेक्शन करवा दें फिर तो किसका करवाना है अब की बार देखिए, मैं देखता हूँ सभी के कमेंट पढ़ता हूँ, नए कमेंट आ रहे हैं उसको पहले पढ़ूँगा। हकीम सिंह जी ए और सी आ रहा है सभी का, Lokesh P H B C सही है, ए ए इज नॉर्मल, बाकी सब एबनॉर्मल। एक की जीरो नाइन जी मान गए जी। चलिए ए के के आई जीरो नाइन, धमाके वाला क्वेश्चन दिया है भाई, मान गए आपको गुरुजी। नॉर्सेट क्या, नॉर्सेट का भी बाप होता ना तो उसको भी आप क्वालिफाई कर सकते थे, मान गए रियल में, बेस्ट ऑफ लक। ये नाम देख रहे हो ना, फर्स्ट कमेंट इनका है और वो भी बिल्कुल से राइट है। हकीम सिंह जी अभी आए हैं ए पे। तो फ्रेंड्स देखिए एबीजी की रिपोर्ट के अंदर पीएच कितना बताया था आपको, थोड़े दिन पहले ही पढ़ाया था, 35 से 45 नहीं होता क्या लाड लो, 35 से 45 होता है ना, तो ये क्या हो गया, एसिडिक हो गया, 35 से कम है एसिडिक हो गया, एबनॉर्मल है डिलीट करो। कैपिलरी रिफिल टाइम 5 सेकंड ज़्यादा है डिलीट करो, 3 सेकंड तक होना चाहिए।
बीपी है, बिल्कुल से लो है। ओके, इसको भी डिलीट करो। तो राइट आंसर तो धमाके वाला ए ही हो गया भाई, जिसने ये किया वो बेड़ा पार हो गया। जिसका 100 M L per hours urine आ रहा है, ये इंडिकेट करता है भाई इसका फंक्शन है लीवर, सॉरी किडनी का, वो एकदम इफेक्टिव है, ये एकदम हेल्थी है, इसके जो है लीवर सॉरी किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर किडनी सही है तो बोलते हैं ना एक्सक्रीट करवाने में वेस्ट को और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, तो बॉडी भी हेल्थी होगी, मैक्सिमम चांसेस यही रहते हैं। मैंने भी करेक्ट किया था क्या? वंदना साहू जी, बिल्कुल से जी। ओके, तो फ्रेंड्स चीज़ें हैं वो बहुत चीज़ें सिखाती है अपने को। छोटे छोटे क्वेश्चन से कुछ नहीं सीखते अपन, छोटे क्वेश्चन से ये सीखते हैं सबसे लॉन्ग बोन कौन सी है, सबसे लॉन्ग मसल्स कौन सी है, हड्डी कितनी है, कोई मतलब नहीं है। दिमाग के घोड़े यहाँ दौड़ाने पड़ते हैं। थोड़ी सी रेंज की वजह से देखिए ये गलत हो गया, थोड़ी सी रेंज की वजह से ये गलत हो गया, और ये आपको अलग दिख रहा था, किसी ने नहीं ध्यान दिया होगा कि ये चीज़ भी चेक करनी होती है। ओके, ऑप्शन ए। चलिए कॉन्ग्रेचुलेशन लिखिए एक बार, 105 बंदे जुड़ चुके हैं अपने। और चलिए नेक्स्ट पे आपको रेशनल दिखाते हैं इस चीज़ का कि क्या रेशनल है। ओके, बताते हैं ना, चलिए रेशनल देख लीजिए, मेरे पे विश्वास नहीं है ना, 80 एम एल मोहित राठौड़ जी बता रहे हैं 80 एम एल होता है ना नॉर्मल। चलिए हमारे पे तो विश्वास नहीं है तभी तो रेशनल लेके आए हैं आपके लिए। ये देखिए कॉन्ग्रेचुलेशन धीरू सिंह जी का तो सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशन आता है, ये पता नहीं टाइप करके रखते हैं पहले से ही। ये देखिए लाड लो, रेशनल देख लीजिए, पढ़ के बताओ तो आप, मैं बता देता हूँ, नहीं तो आप बता देना। Urine output 100 M L per hours indicate adequate renal perfusion and indicate that care standard as a organ donor and maintain, maintain यानी 100 एम एल पर हावर्स आ रहा है अगर परफ्यूजन, तो उसका मतलब क्या है, एडिक्वेट रीनल फंक्शन उसका एकदम सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और स्टैंडर्ड ऑर्गन डोनर के अंदर काउंट किया गया है, यानी स्टैंडर्ड के अंदर आता है, बिल्कुल से वो ऑर्गन डोनेट करने के लिए बिल्कुल स्टैंडर्ड के अंदर आता है। चलिए नेक्स्ट की आपको ऑप्शन के इसके आगे की बात बताते हैं। Clinical indicator of care below the standard indicate pH is 7.32। क्या है, लो है, बिलो केयर से। Okay, indicate acidosis, acidosis indicate किया है ना इसने three, seven point three five से कम है तो एसिडोसिस इंडिकेट कर दिया, यानी ऑप्शन गलत हो गया। Capillary refill time at five second which is too slow, यानी 3 सेकंड के अंदर हो जाना चाहिए, इसने 5 सेकंड दे रखा है, 5 सेकंड तो कुछ ज़्यादा ही दे रखा है, वैसे 5 सेकंड तक होता है बट 3 सेकंड बिल्कुल से अपन रेंज के अनुसार मान सकते हैं, एग्जैक्ट 5 सेकंड थोड़ी होता है। ओके, और हाइपोटेंशन बीपी तो कम इसने बता ही दिया, indicating an inadequate cardiac output, और बीपी अगर लो है तो ये इंडिकेट करता है कि आपका जो हार्ट का आउटपुट है वो बिल्कुल से गलत है, सही नहीं है। राइट आंसर जाएगा 100 एम एल पर हावर्स के हिसाब से अगर यूरिन उस पास आउट किया है उसने कर रहा है तो भाई बढ़िया वाला ऑर्गन मिला है अपने को, ऑर्गन जो डोनर मिला है वो बढ़िया वाला मिला है। तो ये आपके सामने रेशनल है। ओके, सब कुछ मिलेगा। ये pdf कहाँ मिलेगी, कैसे मिलेगा, कैसे करना है, बताएँगे सब कुछ आपको एग्जैक्ट रेशनल के साथ पूरी pdf ऐसी ही मिलेगी। बट LIKE SHARE SUBSCRIBE के अंदर कमी नहीं आनी चाहिए। हम लिख के देते हैं हंड्रेड वन परसेंट सिलेक्शन दिलवा के मानेंगे। नॉर्सेट के अंदर, ईएसआईसी के अंदर कहीं ना कहीं सिलेक्शन होना चाहिए। टारगेट क्या है फ्रेंड्स, पता है आपको? कईयों के ड्रीम बड़े होते हैं, कईयों के छोटे होते हैं। टारगेट ये रहता है अपना, जो बेरोजगार बंदा होता है ना, उसका फर्स्ट टारगेट क्या रहता है पता है? गवर्नमेंट जॉब। ईएसआईसी हो, आरआरबी हो, नॉर्सेट हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बेरोजगार को जॉब चाहिए, फर्स्ट प्रायोरिटी गवर्नमेंट एम्प्लॉयर होना चाहिए। पड़ोसी माहौल वाले रिश्तेदार सब बोलने चाहिए गवर्नमेंट एम्प्लॉयर है, बाद में चलता रहता है। अपने नॉर्सेट किया फिर ईएसआईसी में आ गए, ओके के पास आ गए, वहाँ से थक गए, पैसा खूब कमा लिया तो घर के पास CHO बन के आ गए। अरे वो बाद में डिपेंड करता है, सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है जॉब की, और वो आपको दिला के छोड़ेंगे 2021 के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बताइएगा answer. A nurse is working in the emergency department. Nurse क्या कर रही है भाई? Local hospital with a client with multi stab wound arrive by ambulance. ध्यान रखना इस क्वेश्चन को, इसको जिसने राइट किया ना इसको 5 स्टार दूँगा मैं, मैं नहीं दूँगा, AIIMS वाला भी देगा, 7 स्टार कर देते हैं। चलो, जिसने इसका आंसर राइट किया, अब ये बता रहा हूं तो ये सोचोगे कि इतना टफ क्वेश्चन हो सकता है तभी आपको 5 स्टार 7 स्टार मिलेंगे। जल्दबाजी किया देवराज साहू जी, ये अपनी क्लास आती है 9:30 बजे डेली की, 9:30 पी एम पे अपनी क्लास रहती है, 1 आवर्स की क्लास रहती है। किसी टाइम अगर लाइव ज़्यादा आ जाते हैं, जैसे अभी लाइव बहुत ज़्यादा हैं, तो इससे करके आपको पढ़ाना हमारा मकसद है। हमारा मकसद यही रहता है जितने ज़्यादा जुड़ेंगे उतनी क्लास खींच के रखेंगे, 1 घंटे, 1.5 घंटे, 2 घंटे, डिपेंड करता है आपके लाइव आने पे, आपके परफॉर्मेंस पे, आपके कमेंट पे, आपके रिस्पॉन्स पे, आपके फीडबैक पे और आपके जो इमोशंस है उस पर। क्लास उसी पे डिपेंड करती है प्योरली। नहीं तो 10, अ, आधे घंटे पे भी कंप्लीट हो जाती है, पौने घंटे के अंदर हो सकती है। और आज आपका परफॉर्मेंस देख के लग रहा है मेरे को क्लास 1.5-2 घंटे चलेगी, ओके, क्योंकि इतने लॉजिकली और इतने अच्छे क्वेश्चन हैं और आप सब इतना पार्टिसिपेट कर रहे हो, इतने अच्छे से ऐसे लग रहा है नॉर्सेट का पेपर आ रखा है, तो क्लास को खींच के रखेंगे जहाँ तक पॉसिबल। आप थकोगे नहीं तब तक क्लास चलेगी, आपके ऊपर डिपेंड है, हम नहीं थकेंगे, I sure. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। इमरजेंसी डिपार्टमेंट है, एक छोटा सा हॉस्पिटल है, लोकल हॉस्पिटल है किसी एरिया के अंदर, वहाँ पे इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर नर्स काम कर रही है और वहाँ पे एक एंबुलेंस के अंदर पेशेंट आया, ओके, और पेशेंट क्या था, मल्टीपल बहुत ज़्यादा स्टेब वुंड अराइव्स, यानी चाकू वगैरह लगे हुए, उसके बहुत ज़्यादा घाव है।
हिंदी की तरह समझा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा घाव है, मल्टीपल घाव है, उसके चाकू लगे हुए हैं, एंबुलेंस के अंदर पेशेंट आया है, छोटा से लोकल हॉस्पिटल के अंदर आया है, इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर। Following action by the nurse is contraindicated when handling legal evidence. अब भाई चाकू लगा हुआ पेशेंट आया है तो नर्स क्या चीज़ कॉन्ट्रा इंडिकेटेड करेगी, क्या नहीं करना उसको लीगल एविडेंस के रूप में, क्या हैंडल नहीं करना, क्या ऑप्शन ऐसा है जो आपको नहीं करना है, इसकी परमिशन आपको नहीं देना है। पूजा चौधरी जी बहुत बहुत धन्यवाद जी, बहुत बड़ा आपका जो ये बोलते हैं ना क्लास बहुत अच्छी है, इसमें भी बहुत अच्छा फील होता है हमें, बहुत ज़्यादा जो है ऐसे गर्व सा महसूस होता है कि चलिए यार कोई तो हमारे लिए है जो ऐसे सोच रहा है कि अच्छी क्लास लेते हैं। बहुत सारे डिसलाइक करने वाले डिसलाइक भी करके चले गए होंगे, अगर आपने लाइक नहीं किया ना तो अभी तक लाइक कर देना है ना। चलिए क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि फ्रेंड्स चलिए एक कहानी बताते हैं आपको। एक आप इमरजेंसी के अंदर थे, इमेजिन कीजिए आपके पास एक पेशेंट, एंबुलेंस आई, तुरंत हॉर्न बज रहा था, आपने सोचा यार एंबुलेंस आ गई, कोई पेशेंट आया। पेशेंट को आपने देखा तो उसके दो चार चाकू घुसेड़ के रखे थे, चाकू लगाए हुए थे, चाकू मारे हुए थे, उसके बहुत सारा घाव थे, ओके। और पेशेंट आपके पास आ गया इमरजेंसी के अंदर। इमरजेंसी के अंदर जब ऐसा पेशेंट आता है तो आपको पता है यार बेली फ्रेंड्स रिश्तेदार सब के सब उसके क्या है घर वो इमरजेंसी में आ जाते हैं। तो आपको इस टाइम, इस टाइम क्या ध्यान रखना है कि इस पेशेंट से संबंधित कॉन्ट्रा इंडिकेटेड क्या चीज़ रखनी है, यानी patient initiate a chain to custody log, यानी एक तो ये करना है कि पेशेंट को कस्टडी में डालो या फिर लीगल एक्शन लो उसके पहले, सबसे पहले, क्योंकि चाकू लगा हुआ है। Give cloth and wallet to family, जो उसका वॉलेट और क्लॉथ कपड़े जो थे उसको वो फैमिली को दे दो तुरंत। इमरजेंसी में फैमिली होती है तो अपन देते हैं ना, ये ले भाई उसका पर्स है, ये उसका जो है चेन है, ये वॉच है, वो उसको फैमिली को दे दो। ऑप्शन थर्ड है cut clothing along session avoiding stab hold, कपड़े काट दो उसके, हटा दो, और जितना घाव थे उसको हिलाना नहीं है। और ऑप्शन फोर्थ है place personal belonging in a label sealed paper bag. क्या करेंगे, पर्सनल जो उसका सामान है उसको किसी बैग के अंदर डाल के उसके ऊपर लेबल लगा देंगे। अब बताइए आप राइट आंसर क्या जाएगा। धन्यवाद जी, लाइक कर दे हो बिट्टू जी, सोनू जी बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। सुशील कुमार यादव जी बहुत धन्यवाद जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। सही तो हम बताएँगे जी। टेक्निकल चौधरी ऑनलाइन जी ने क्या बताया भाई आंसर, चलिए इनका देखते हैं सबसे पहले तो। या हँसी आ रही है ना, नॉर्सेट का देखते हैं इनका परफॉर्मेंस। टॉप क्लास है, अच्छा टॉप क्लास ही दिया है क्या, ऑप्शन दिया ही नहीं क्या अभी तक। तो फ्रेंड्स चलिए एक बार और रिव्यू करते हैं। एक इमरजेंसी के अंदर पेशेंट आया जिसके बहुत सारे चाकू लगे हुए हैं, ओके, चाकू के घाव हैं उसके बहुत सारा, तो नर्स उसकी केयर करेगी तो किस चीज़ को ध्यान रखेगी कि उसको पहले तो लीगल एक्शन ले, यानी पुलिस वगैरह को बुलाएँ, या फिर उसके पास जो पॉकेट के अंदर जो पर्स है, वॉच है, वो अपने घर वालों को दे दें, या फिर उसके कपड़े काट दें और जो उसके घाव वगैरह हैं उसको हिलाएँ नहीं, या फिर उसके कपड़े वगैरह या लीगल जो भी सामान उसके पास मिलता है उसको एक थैली के अंदर डाल के पैक कर दें लेबल लगा के। क्या करेंगे? आंसर दीजिए और नॉर्थ साइड के अंदर सिलेक्शन ले लीजिए। श्योर है hundred one percent seven star. हाँ, क्या नहीं करना है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड दे रखा है ना, और क्या बता रहे हैं, नर्स को क्या नहीं करना है, क्या पुलिस को नहीं बुलाना है? देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन इजी है, अपने को पता है इमरजेंसी में पेशेंट आया, चाकू लगे हुए हैं, अपन उसकी केयर कर रहे हैं, nurse is contraindicated for handling, handle करेगी नर्स, उसको केयर करेगी, उस टाइम क्या नहीं करना है पेशेंट को, पेशेंट जो नर्स को क्या नहीं करना है। इजी क्वेश्चन है, इतना लॉजिकल क्वेश्चन है, आप सोचोगे तो ऐसे सोचोगे अरे यार इतना इजी क्वेश्चन था, मेरे को तो पता ही नहीं चला। ओके चलिए अब बताते हैं क्या नहीं करना है उसको, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड क्या रखना है। रुको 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 रुको, सुनील कुमार यादव जी काबिले तारीफ जी सेवन स्टार देते हैं हम आपको, बिल्कुल से राइट आंसर करना है उसको बी, जितना बी आंसर है ना जिसका, निर्मल कुमार जी, गायत्री जी, कालू राम जी, नीतू जी, जिसका बी आंसर है बिल्कुल से राइट है। फ्रेंड्स क्या है ये लीगल केस है, ओके, क्या है इस पे कार्रवाई होगी, कानून कार्रवाई। और नर्स ने अगर उसका जो सामान मिला उसके पास जो सबूत था वो अगर फैमिली वालों को दे दिया तो ये बहुत गलत चीज़ है। सबसे पहले उसको जो है नर्स को ध्यान रखना है कोई ये चीज़ उठा के ना लीजिए और उसको अलग से रखना है। ओके, ये नहीं देना है, ये नहीं करना है, बाकी सब कुछ करना है। चलिए रेशनल के अंदर आपको धमाका दिखाते हैं इसका। लोकेश जी भी बोले, हाँ लोकेश शर्मा जी ने भी बताया भाई, ऊपर आंसर तक दिया सर, ओके जी, ए के जीरो नाइन जी। चलिए आंसर इसका रेशनल देखिए फ्रेंड्स, रेशनल देखोगे मजा आएगा, समझ आएगा आपको। देखिए question, basic rule for handling evidence including initiating a chain of custody log in track handling and movement of evidence. यानी एक चेन है भाई, कोई जो केस हैंडल करते हैं ना, बेसिक रूल उसके अनुसार कि जो है जो लीगली एक्शन होता है वो लिया जाता है उसके प्रति, कोई भी मोमेंट होता है उसके प्रति। तो limiting the number of people with assess the evidence, यानी उस घटना के अंदर जितने भी पर्सन थे या फिर इमरजेंसी के अंदर आ रहे हैं उनको कम करो, पहले तो ज़्यादा नहीं होने देना है, इमरजेंसी के अंदर इकट्ठा नहीं होने देना है। And carefully remove clothing and placing, placing personal belonging in a labelled, यानी उसको क्या करना है, केयरफुली क्लॉथ इसके निकाल दो और उसको क्या है पर्सनली अलग से लेबल करवा के अलग से रख दो, ओके। और सील्ड पेपर बैग के अंदर है इसको रख दो पूरे सामान को, उसके कपड़े हैं, वॉलेट है, चेन है, सबको। और अवॉइड डेस्ट्रॉइंग एविडेंस, जो भी एविडेंस उसका मिला है उसके पास उसको डेस्ट्रॉय नहीं करना है। जो भी वॉच है, कपड़े ऐसे लगे कि गले खराब है, ब्लड के अंदर होगी, येलो के अंदर डाल दो, ये नहीं करना है। This also include cutting cloth along seams, यानी कपड़े हटा दो, काट के हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है, पर जो वुंड है उसको वैसा का वैसा ही रहने देना है, हिलाना नहीं है। काटते टाइम ऐसा नहीं वुंड हिल रहा है, खराब हो रहा है, गलत हो रहा है, सही हो रहा है, ओके। और सब जो है आंसर बिल्कुल से सही थे। उसके फैमिली वालों को कोई भी सामान नहीं देना है इस सेक्शन के अंदर। क्वेश्चन ये समझा रहा है, अगर कोई बड़ा केस आता है, कोई एक्सीडेंट का नहीं तो कोई लड़ाई का आता है, उसके किसी का फाइटिंग हो गया ऐसा केस आता है, तो उस केस के अंदर अपने को जितने उसके सबूत मिलते हैं वो अपने पास रखने होते हैं, कानून कार्रवाई के लिए सबूत होते हैं एज ए उसको, तो लीगल एक्शन उसके प्रति होता है। ऐसे नहीं कि अपने फैमिली वालों को दे दिया और फैमिली वाला कोई लेके उसको गुम हो गया, ओके, तो ऐसा अपने को बिल्कुल नहीं करना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बिल्कुल से। अदर जो क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन थे ना, फॉर एग्जांपल ये देखिए, जो है कार्रवाई करेंगे, ये तो चेन है उसकी, सही बात है ये तो, और जो है क्लॉथ को काटेंगे, सही है, खोलना जरूरी है क्या, हाथ पे लगा है, चाकू लगा है तो हाथ ऊपर नहीं कर सकता तो उसको काट के निकाल देंगे, बट उसको अलग से रखेंगे, ओके, और अलग से इसको सील कर देंगे उसका जो सामान है, बट फैमिली वालों को वॉलेट वगैरह क्लॉथ नहीं देने हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या बात है फ्रेंड, डोपामिन कम करवा रहे हो, ऐसे मत करो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने फ्रेंड्स, बताइएगा इसका right answer. A nurse working on medical nursing unit during an external disaster, अच्छा क्वेश्चन है, इसके अंदर भी सेवन स्टार मिलेंगे आपको। Is called to assist with care a client coming into emergency department using principle of triage. The nurse initiate immediate care for a client with which of the following injury. सीधा सा क्वेश्चन है, जो है एक नर्स काम कर रही है मेडिकल नर्सिंग यूनिट के अंदर, और क्या हुआ, एक्सटर्नल डिजास्टर हुआ, कोई दुर्घटना हुई, कोई बड़ा डिजास्टर हुआ, एंड केयर के लिए जो पेशेंट आ रखे थे वो इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर बहुत ज़्यादा पेशेंट आ गए। ओके, डिजास्टर के अंदर बहुत ज़्यादा पेशेंट आ गए इमरजेंसी के अंदर। Using principle the triage, triage system आपको पता होगा, ट्राइएज सिस्टम के अनुसार कौन से पेशेंट की सबसे इमीडिएट केयर करेगी। ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी वाला केस कौन सा है, कौन से केस की सबसे पहले केयर करेगी नर्स। ट्राइएज के अंदर कोई डिजास्टर हुआ और उसके अंदर बहुत सारे पेशेंट आए एक साथ, बहुत सारे पेशेंट आए एक साथ, जिसमें से आपको एक पेशेंट ऐसा चुनना है जिसको सबसे पहले केयर करना है। ट्राइएज के अनुसार रूल ट्राइएज का आता है, पता है ना आपको, रेड येलो ग्रीन ऐसे करके ब्लैक, तो उसके अनुसार सबसे फर्स्ट केयर किसको करेगी। फ्रैक्चर टीबिया, टीबिया उसकी फ्रैक्चर हो गया क्या, उसको सबसे पहले केयर देंगे। पेनिट्रेटिंग एब्डोमिन इंजरी, एब्डोमेन है वो पेनिट्रेट हो गया है उसकी करेंगे। Open massive head injury and deep coma, उसके सर पे जो है इंजरी है, ओपन है और कोमा के अंदर है पेशेंट। और ऑप्शन डी है bright red bleeding from the neck wound, गर्दन है वहाँ पे वुंड है और ब्लीडिंग हो रही है। राइट आंसर बताइएगा क्या करेंगे। भानु प्रिया जी सी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर की बात करते हैं तो राइट आंसर जाएगा यहाँ पे डी, जिसका आंसर डी है वो बिल्कुल से राइट आंसर है। ये क्या बता रहा है, bright red bleeding from the neck wound, यानी गला है, गर्दन है, वहाँ से ब्राइट रेड ब्लीडिंग हो रही है, यानी अभी भी वहाँ पे ब्लड वेसल्स ओपन है और ब्लीडिंग कंटिन्यू हो रही है। अगर ब्लीडिंग कंटिन्यू हो रही है तो हाइपोवोलीमिया, हाइपोवोलेमिक शॉक, बहुत सारी लीथल कंडीशन हो सकती है। आपको पता है ना, सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी ये रहती है इमरजेंसी के अंदर कोई पेशेंट आता है तो ब्लीडिंग हो रही है तो सबसे पहले कंप्रेस ड्रेसिंग करके उसकी ब्लीडिंग को रोकना और आईवी लाइन स्टार्ट करना सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है। ऑप्शन डी देखिए, ब्राइट रेड ब्लीडिंग, यानी तुरंत फ्रेश ब्लीडिंग हो रही है उसके नेक वुंड, गर्दन की वुंड के ऊपर अगर ब्लीडिंग हो रही है तो बहुत सारी लीथल कंडीशन इसके अंदर देखने को मिल सकती है। इसलिए ऑप्शन डी वाला जो पेशेंट है उसको सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी के अंदर केयर करेंगे। फिवो जो है फ्रैक्चर फीमर वाला है, इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। पेनिट्रेटिंग एब्डोमिनल इंजरी है, इसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना ज़रूरी नहीं है। और ओपन मैसिव हेड इंजरी है, हेड इंजरी है ये तो नहीं बता रखा वो मर रहा है, कुछ हो रहा है, ऐसे ही जो है अपनी सर है, हैंड है, हेड है, इसका कोई एक बोन हट गया तो ज़रूरी नहीं है अंदर का ऑर्गन, ऑर्गन जो है वो डैमेज हुआ होगा। कोमा के अंदर वैसे ही गिर जाते हैं तो वैसे ही कोमा के अंदर चला जाता है। ज़रूरी तो नहीं है कोई लीथल कंडीशन हो, हो सकता है, बट कोई ज़रूरी नहीं है कि उस कुछ इसके अंदर स्पेशल कुछ नहीं दे रखा कि भाई कोमा के अंदर है और ये, ये हो गया। ओपन मैसिव इंजरी है, चल ठीक है, स्कल का खोपड़ी का कहीं से पार्ट हट गया, लग गई, अच्छी बात है, ओके। जिसके अंदर ब्लीडिंग ही नहीं हो रहा, कुछ नहीं बता रहा, फ्रेश ब्लीडिंग हो रही है, नहीं कुछ बता रहा है अभी कुछ और दिक्कत हो रही है, वो गिरा और लगी और कोमा के अंदर चला गया, ये कोई नई चीज़ नहीं है। ब्लीडिंग हो रही है, गर्दन पे हो रही है स्पेशली, तो एक तो ब्लीडिंग हो रही है और एक गर्दन पे हो रही है, यानी उसका रेस्पिरेशन सिचुएशन भी हो सकता है। ये कंडीशन उसके अंदर देखने को मिलती है। मेरे पे विश्वास नहीं है ना, चलिए रेशनल दिखाते हैं आपको। रेशनल क्या बोलता है बताओ भाई। रेशनल इसको, ये रेशनल थोड़ा सा लेंथी है, है ना, चलिए हाफ हाफ कर देते हैं रेशनल को, हाफ हाफ पढ़ेंगे। रेशनल देखिए आपके सामने, the client with bright red, the client with bright red यानी एट्रियल ब्लीडिंग हो रही है, आर्टरी रप्चर है अभी भी उस पेशेंट के अंदर, bleeding from the neck wound is immediate the save the client life, यानी इमीडिएट उसका लाइफ को बचाना सबसे मेन प्रायोरिटी रहती है। अगर आर्टरी ब्राइट रेड ब्लीडिंग कहाँ से होती है फ्रेंड्स, आर्टरी से होती है, तो ये इंडिकेट करता है भी गले की जो आर्टरीज वगैरह है वो रप्चर हो है। हो सकता है, अ, बहुत सारी ब्लड वेसल्स जो है आर्टरीज होती है, ब्रेन की तरफ सप्लाई होती है, तो वो अगर कोई डैमेज हो गया तो ब्राइट रीडिंग ब्लीडिंग हो रही होगी, तो उसका लाइफ से मेन प्रायोरिटी रहता है, इसलिए ब्लीडिंग वाले ऑप्शन को प्रायोरिटी देंगे बिल्कुल से। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। This client is classified as a emergency life threatening. ये क्लाइंट है ये इंडिकेट करता है लाइफ थ्रेटनिंग वाली कंडीशन, यानी ये मर सकता है। Client would wear colour tag red colour, यानी ट्राइएज के अनुसार क्या है, रेड कलर देंगे। फर्स्ट प्रायोरिटी वाले को क्या करते हैं, रेड कलर देते हैं। Okay, the would be tagged yellow and classified urgent, यानी जो एब्डोमेन इंजरी का पेशेंट था ना उसके अंदर क्या है, येलो कलर टैग देंगे और अर्जेंट के अंदर आएगा। ओके, जो पहले वाला था वो आएगा रेड के अंदर, सेकंड वाला आएगा एब्डोमेन इंजरी वाला अर्जेंट के अंदर, जो कि येलो कलर का है, requiring intravenous within sixty two intervention sixty to one twenty minutes, यानी येलो वाले जो पेशेंट हैं इनको एक से दो घंटे के बाद भी अपन ट्रीट करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी येलो वाले को। यानी एब्डोमिनल जो इंजरी था ना, इस वाले पेशेंट को अगर अपन एक दो घंटे बाद में ट्रीट करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। येलो के बाद आता है ग्रीन।
ग्रीन जो है मिनिमल इंजरी है, नॉन अर्जेंट है, ये अर्जेंट था, वो इमीडिएट था, अर्जेंट था और नॉन अर्जेंट है। और ये क्या करता है, जो designation would be given to the client a fracture tibia who required intervention but who can provide self care if need. यानी टीबिया का फ्रैक्चर वाला है, इसको ग्रीन में डालेंगे, इसको कोई मरने वाला तो है नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, हड्डी टूटी है तो ये तो है नहीं मरेगा, दर्द हो रहा है, प्रॉब्लम है, मान ली बात, पर जिसको ज़्यादा प्रॉब्लम है प्रायोरिटी बचाना तो सबसे मेन मुद्दा तो उसका रहता है ना, उसको बचाना होता है। इसलिए इसको मैं वापिस से ऐसे करता हूँ, अगर आप देख पा रहे हो पूरा का पूरा रेशनल इसका तो आप इजीली देख सकते हो। नेक वुंड जो आता है इमीडिएट के अंदर आता है, जो रेड कलर है, इमीडिएट है, ये रेड कलर के अंदर है, ओके, जिसका नेक के इंजरी था। और नेक्स्ट पे आता है येलो कलर, येलो कलर के अंदर क्या था, एब्डोमिनल वाला था जो कि अर्जेंट के अंदर आता है, ओके। फिर था ग्रीन, ग्रीन कलर के अंदर क्या था, फीमर फ्रैक्चर वाला था जो नॉन अर्जेंट के अंदर आता है। और इमीडिएट किसके अंदर आता है, रेड के अंदर। ये ट्राइज है, ये रूल है। एक ब्लैक होता है, ब्लैक के अंदर आता है डेथ वाला, जिसकी डेथ हो रखी है या मरेगा, ये जाएगा, बचेगा नहीं किसी कीमत पे, इसको टाइम वेस्ट करो या ना करो, इससे भला तो किसी और पेशेंट की केयर करेंगे तो वो बच सकता है। ब्लैक के अंदर ऐसे पेशेंट आते हैं फ्रेंड्स, उसको क्या है, उसकी केयर कर दिया ना तो भी नहीं बचेंगे, अगर केयर नहीं किया तो वैसे भी, मतलब उसको वैसे भी मरना है, वैसे भी मरना है। इससे भला उसके ऊपर टाइम खराब करने से सही ये रहेगा कि जो जिसकी अगर केयर को अगर अपन करें तो वो बच सकता है, अगर केयर नहीं करेंगे तो मरेगा, अगर केयर कर दिया तो वो बच जाएगा। ऐसे पेशेंट को केयर देंगे तो शायद किसी की लाइफ अपन बचा सकते हैं। अगर ब्लैक वाला यानी बहुत ज़्यादा लीथल कंडीशन है, उसको फर्स्ट प्रायोरिटी देने लगे ना तो मरेगा तो वैसे ही, और जो नहीं मर रहा था वो भी अपनी वजह से मरेगा क्योंकि उसको अपने टाइम पे केयर नहीं दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन लेंथी है, एक दो भागों के अंदर डिवाइड करके पढ़ेंगे। चलिए, Dhiru Singh ji, one liner question नहीं है, नॉरसेट के क्वेश्चन है, समझाने के अंदर एक्सप्लेन के अंदर जो है बहुत टाइम लगता है, सबको एक्सप्लेन करना पड़ता है। देखिए सुनील साहू जी बता रहे हैं गुड एक्सप्लेन, ऐसे एक्सप्लेन नहीं करेंगे तो ऐसे गाइड भी है आपके पास, आप इजीली पढ़ सकते हो, बहुत सारी गाइडें हैं मार्केट के अंदर, जो मर्जी आई उठाओ और पढ़ो, है ना। ऐसे नहीं पढ़ सकते, फिर मतलब क्या हुआ आपका टाइम वेस्ट करने का, मेरा टाइम वेस्ट करने का, है ना। पढ़ेंगे जो स्टिक पढ़ेंगे, जो जीरो लेवल से बंदा स्टार्ट कर रहा है उसको भी समझ आए, और जो हाई है उसको भी समझ आए, उसका भी रिवीजन हो। ओके, तो इस चीज़ को दिल से दिमाग से नहीं लगाइएगा, बट इक्वलिटी ज़रूरी है हर एक कैंडिडेट को समझ आना। अगर फास्ट फास्ट में चला गया तो किसी को ये क्वेश्चन की हवा ही नहीं लगेगी, किसी को पता ही नहीं चलेगा क्या पढ़ा दिया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। देखिए बहुत सारे लोग हैं वो नए हैं, वो यही सोच रहे हैं सर हमें हिंदी में बताएँ, इंग्लिश में बताएँ, ताकि कल को हम टारगेट एनक्लेक्स वगैरह उठाएँगे तो हमें भी समझ आ जाए। वो क्या सोचते हैं, एनक्लेक्स डायरेक्ट तो ये तो है नहीं, आपको हिंदी में भी बताएगा, एनक्लेक्स की लैंग्वेज कुछ ऐसी है समझ नहीं आती हर किसी की। ओके, तो वो लोग क्या सोचते हैं कि हमें कोई वे दिखा देना कि क्वेश्चन को ऐसे सोल्व करते हैं, तो हम थोड़े दिन वैसे प्रैक्टिस करेंगे और फिर एनक्लेक्स उठाएँगे ना, तो हाँ ऐसे लगेगा हाँ सर ने ऐसे तरीका बताया था कि ऐसे बड़े क्वेश्चन को ऐसे तोड़ के पढ़ना है, ऐसे इसका आंसर निकालना है, ये इसका तरीका है, तो अपन उस हिसाब से सोल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को। डायरेक्ट कोई सोल्व नहीं कर सकता, इतना कोई फने का नहीं है यहाँ पे। ओके, तो बी अवेयर, टेंशन मत लो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, a nurse working on an adult nursing unit, यानी एक नर्स काम कर रही है अडल्ट नर्सिंग यूनिट के अंदर, अडल्ट जो वार्ड होता है वहाँ पे, to told the review the client census determine with client could be discharge. Adult ward के अंदर काम कर रही है और कर रही है क्लाइंट का सेंसेशन। सेंसस मतलब होता है काउंटिंग करना, गिनती करना, वो कर रही है। Determine the client from discharge, कितने किस क्लाइंट को डिस्चार्ज करने हैं ये इस चीज़ का पता कर रही है। If there are large number of admission for the newly declared disaster, क्या कर रही है भाई वो, क्या कर रही है, सेंसेशन कर रही है और ये इंडिकेट कर रही, ये देख रही है कि भी किस किस को हॉस्पिटल से निकाल देना चाहिए, अभी डिस्चार्ज कर देना चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा नंबर के अंदर क्या है, नए पेशेंट आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि भाई इमीडिएट डिजास्टर हुआ है। डिजास्टर के अंदर कितने लोग मर सकते हैं, कितने जा सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल कहीं भी हॉस्पिटल था और उसके नियर बाई कोई बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया, बहुत बड़ा डिजास्टर हो गया, तो पता चला भाई बहुत ज़्यादा पेशेंट आने वाले हैं, तो पेशेंट को स्पेस चाहिए हॉस्पिटल के अंदर। तो जो पहले से एडमिट पेशेंट है और ऐसे हैं जिनको भाई अपन निकाल देंगे ना हॉस्पिटल से, घर भेज देंगे तो भी वहाँ पे केयर करेंगे तो भी वो रह सकते हैं। तो ऐसे पेशेंटों को घर भेजा जाता है, यानी डिस्चार्ज किया जाता है। तो यहाँ पे आपको देखना है कौन-कौन से पेशेंट ऐसे हैं जिनको अपन घर भेज सकते हैं, ऑप्शन यही बताना है। The nurse determine that the client which of the following problem would be need to remain hospitalisation. ऐसे कौन सा पेशेंट है, ऐसा कौन सा पेशेंट है जिसको घर नहीं भेजना। क्वेश्चन समझ आया क्या? क्वेश्चन समझ आया क्या? नहीं आया ना? चलिए हिंदी के अंदर दोबारा आपको बताता हूँ, इसको स्क्रॉल कर देता हूँ मैं, ऑप्शन ले लेता हूँ सामने आपके। ऑप्शन आपके सामने है, मेरी बात सुनिए हिंदी के अंदर। क्वेश्चन ये बता रहा है, आप कोई मेल वार्ड है या अडल्ट वार्ड है उसके अंदर काम कर रहे हो, आपको तुरंत कॉल आया कि आपके वार्ड के अंदर जितने भी पेशेंट है उसमें से चेक करो किस किस पेशेंट को आप डिस्चार्ज कर सकते हो और ऐसा कौन सा पेशेंट है जिसको डिस्चार्ज अपन नहीं कर सकते, क्योंकि अभी एक डिजास्टर हुआ है जिससे बहुत सारे पेशेंट अपने हॉस्पिटल आपके वार्ड के अंदर आने वाले हैं, इसलिए आपको वार्ड खाली करवाना यानी जगह वहाँ पे करना बहुत ज़रूरी है।
जगह होनी चाहिए पेशेंटों के लिए, डिजास्टर वालों के लिए। तो आपको उसको कॉल जिसने किया उसको ये बताना है कि भाई कौन सा पेशेंट हमारे पास है जिसको हम डिस्चार्ज नहीं कर सकते। तो ऑप्शन आपको वो देखना है जो ये इंडिकेट करता है कि इस पेशेंट को हम डिस्चार्ज नहीं कर सकते। ऐसा कौन सा पेशेंट है जिसको डिस्चार्ज नहीं कर सकते, सीधा ये पूछ रहा है। डिस-, जि-, जो डिजास्टर है ये फालतू की बातें हैं, ये अपने को कंफ्यूजन कर रहा है। ओके, कौन सा पेशेंट को डिस्चार्ज नहीं कर सकते? Sunil Sahu ji, because sir diabetes mellitus normal condition is discharge. चलिए वो नहीं, वो नहीं पूछ रहा, क्वेश्चन ये बता रहा है कि उसको डिस्चार्ज नहीं करना। देखिए नीड रिमेन हॉस्पिटलाइजेशन, उसको जरूरत है, नीड का जरूरत है, रिमेन माने रहना, हॉस्पिटलाइजेशन यानी हॉस्पिटल के। ऐसा पेशेंट देखना है आपको जिसको हॉस्पिटल के अंदर रखना है आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर की अगर बात करेंगे तो वो जाएगा ऑप्शन डी। इस पेशेंट को अपन डिस्चार्ज नहीं कर सकते, डिजास्टर वाले आ रहे हैं तो उसको नीचे सहला दो, नीचे जगह बना दो, बैच लगा दो, कुछ भी करो, इस पेशेंट को हॉस्पिटल से घर नहीं भेजेंगे। लेप्रोस्कोपी कोलिसिस्टेक्टोमी वाले को भेज सकते हैं। फ्रैक्चर है और पाँच दिन हो गए उसको और पिन लगी हुई है, कोई टेंशन नहीं है, घर भेज दो। डायबिटिक वाला है इसको भी घर भेज दो, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इस पेशेंट को घर नहीं भेज सकते। Ongoing ventricular dysrhythmia will receiving procainamide, procainamide यानी वेंट्रिकुलर डिसरिथमिया ये कभी भी टपक सकता है, कभी भी इसका काम हो सकता है, स्वाहा हो सकता है इसका। इस पेशेंट को घर नहीं भेजना। ओके, चलिए रेशनल के बिना नहीं मानेंगे, नर्सिंग वाले हैं, जिद कर लेते हैं, रेशनल चाहिए तो चाहिए। ये देखिए रेशनल क्या बता रहा है आपको। रेशनल ये बता रहा है the client with ongoing ventricular dysrhythmia required ongoing medical evaluation and treatment because of potential lethal complication. ये ज्ञान दे रहा है अपने को, इनको नहीं पता कि नर्सिंग वाले तेरे से ज़्यादा ज्ञानी हैं। क्या ज्ञान दे रहा है? ज्ञान ये दे रहा है कि भाई वेंट्रिकुलर डिसरिथमिया का वो पेशेंट है, इसको मेडिकल इवाल्यूएशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उसके ट्रीटमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि ये पोटेंशियली लिथल कंडीशन है। तो भाई नर्सिंग हमने की है तो यूँ थोड़ी की है, हमें भी पता है वेंट्रिकुलर डिसरिथमिया फेब्रिलेशन टेकी वाला जो होता है इनको प्रॉब्लम होती है। तो ये बता रहा है कि उसको ज़्यादा ज़रूरत होती है, इसको हॉस्पिटल से नहीं निकालना। ओके, चलिए नेक्स्ट क्या बता रहा है, each of the other problem list may be need to home, यानी मैनेज इसको होम पे कर सकते हैं with appropriate agency refer to home care service and support for the family eight hours. यानी जो अदर पेशेंट जो भी बच गए ना, उसको अपन घर पे केयर कर सकते हैं। कोई भी एजेंसी होती है ना, जैसे होम केयर एजेंसी कोई भी शुरू कर रखी है, वो होम केयर वाले को बता दो भाई ये ये पेशेंट है। कोई एजेंसी कोई भी बंदा कंडक्ट करवाता है होम केयर, जो मेन लीडर होता है ना उसका, तो बड़ी कंपनी है उसको बोल दो भाई ये ये पेशेंट है, इसको आपको घर पे केयर करना है, तो वो अपनी अपनी ब्रांच के जो कैंडिडेट होते हैं उनको घर पे भेज देते हैं और केयर करवाते हैं और वो वहाँ पे केयर करके बच सकते हैं। बट वेंट्रिकुलर डिसरिदमिया वाले को होम केयर नहीं दे सकते। इसको हॉस्पिटल के अंदर डॉक्टर की नज़र के सामने, नर्सिंग ऑफिसर की नज़र के सामने रखा जाता है। तो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन डी। ओके, तो लाइक किसने नहीं किया पहले तो ये बताइए, लाइक कीजिए पहले तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओके, तो डी समझ आ गया ना। चलिए एक बार ऑप्शन और देख लीजिए। ऑप्शन क्वेश्चन ये था कि हॉस्पिटल ऐसा पेशेंट कौन सा है जिसको हॉस्पिटल में रखना जरूरी है। सीधा क्वेश्चन ये है कि ऐसा पेशेंट कौन सा है जिसको हॉस्पिटल के अंदर रखना जरूरी है। चार ऑप्शन है, आपको कैसा लग रहा है कि कौन सा पेशेंट ऐसा है जिसको हॉस्पिटल पर रखना, ओके, क्योंकि ये है इसको घर भेज सकते हैं, लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टोमी और फ्रैक्चर वाले को भी भेज सकते हैं, नो प्रॉब्लम, डायबिटिक वाले को भी भेज सकते हैं, होम केयर हो सकती है तीनों की, इसकी होम केयर नहीं हो सकती। होम केयर करने के चक्कर में इसका बुलावा आ सकता है। ओके, तो लाइक नहीं किया ना, किसने नहीं किया, कर दिया ना, कर दिया। चलिए तो कर दिया तो आज को करते हैं फिर से यहीं पे क्लास को एंड। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपका सहयोग, प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बने रहेगा तो आपके लिए और भी कुछ अच्छा करने की कोशिश करेंगे। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। ऑल पे नहीं करोगे तो नोटिफिकेशन नहीं आएगा। ओके, ऑल पे कर लेना। और डेली अपनी जो क्लास होती है साढ़े नौ बजे से, नाइन थर्टी से, नाइन थर्टी से, देखिए आपके इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड है। आज विश्वास हो गया ना कि क्लास इंटरेस्ट पे डिपेंड है। आज हो गई अपने को डेढ़ घंटों के एवरेज हो चुकी है क्लास चलते हुए। साढ़े नौ से क्लास होती है और डिपेंड करता है दस बजे तक चले, साढ़े दस तक चले, ग्यारह बजे तक चले, आपके इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और जाने से पहले एक चीज़ याद रखना, वीडियो को साथ ज़रूर लेके जाना अगर आप ईमानदार नर्सिंग ऑफिसर हो। ओके, तो आपको ज़रूर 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 करके दो तीन फ्रेंड्स को वीडियो को शेयर करना है जस्ट अभी, और लाइक भी करना है। ओके, धीरू सिंह जी आफ्टरनून भी क्लास लिया करो फ्रेंड्स, इतना टाइम नहीं मिल पाता है ना।
इतना टाइम नहीं मिल पाता फ्रेंड्स कि दो दो तीन तीन क्लास ले सकें। अनीता सैनी जी बहुत बहुत धन्यवाद जी, व्हाट्सअप स्टेटस लगा दिया आपने बहुत सारों ने, वो ये भी बहुत धन्यवाद है। और पहले रमेश जी का मैसेज आया था, सर आपका लोगो दीजिए चैनल का, ये जो चैनल का प्लस का लोगो है सबको पसंद होता है ना प्लस, कि लोगो दीजिए, लोगो लगाना है तो लोगो मैं टेलीग्राम ग्रुप के अंदर अपलोड कर दूंगा। जिसको भी लोगो लगाना है, कहीं भी आपको प्रोफाइल कहीं भी जहाँ मर्जी हो वहाँ आप लोगो लगा सकते हो। टेलीग्राम जो है वहाँ पे आपको लोगो अवेलेबल करवा देंगे जस्ट, ओके, तो वहाँ से लगवा लेना। और जो व्हाट्सअप स्टेटस लगा रहा है उस पर तो प्राउड फील करता हूँ कि आप इतना सोच रहे हो हमारे प्रति, I am proud of you really, क्योंकि ये जो ज़्यादा सपोर्टर होते हैं ना, ज़्यादा सपोर्ट करने वाले बंदे होते हैं, वही कर सकता है, हर एक कोई स्टेटस वगैरह नहीं लगाता। तो आपको सभी का शुक्रिया, धन्यवाद। डेढ़ घंटे हमको झेला आपने और इतनी बकवास वाली क्लास थी तो भी आपने इतना इंटरेस्ट और सपोर्ट दिया, इसके लिए सौ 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 धन्यवाद आपका। और खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई कीजिएगा। देखो ये है गवर्नमेंट जॉब, AIIMS है, डी एस एस बी है, E S I C, R R B, C H O, G M C H, P G, JIPMER, इसमें से एक के अंदर सिलेक्शन आपको हंड्रेड वन परसेंट लेना है दो हज़ार इक्कीस के अंदर। बाकी कहानी सब कुछ मोह माया है, छोड़ दीजिए। ओके, तो आज की क्लास को करते हैं फ्रेंड्स एंड। ओके, हाँ लोगो डाल देंगे ना, लोगो डाल देंगे, लोगो डाल देंगे, टेलीग्राम ग्रुप पे डाल देंगे। जो टेलीग्राम पे नहीं जुड़ा है वो आपकी चैट के ऊपर निशान आ रहा होगा, मार्क आ रहा होगा, वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम। और Second YouTube Channel का लिंक भी है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, Jaat Army के नाम से Second YouTube Channel है, जहाँ पे आपको मैथ, रीजनिंग, जीके की सब क्लासें वगैरह मिल जाएगी। और अदर जो नर्सिंग के अलावा वैकेंसी आती है उसका भी पता चल जाएगा। मतलब आपके कोई भाई लोग है ना जो पटवारी, ग्राम सेवक और पुलिस वगैरह की तैयारी कर रहे हैं जो भी है, वो उनको वहाँ ज्वाइन करवा सकते हो और आप भी कर सकते हो ई एस आई सी और सी आर पी एफ के लिए, मैथ रीजनिंग जीके के लिए। ओके, तो आज की क्लास को करते हैं फ्रेंड्स यहीं पे एंड। सभी को गुड नाइट, राम राम, राधे राधे, जय बाबा की जय माता की। खुश रहो, मस्त रहो, आजाद रहो, धन्यवाद।